नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज न केवल बिहार वरन देश के एक महत्वपूर्ण सामाजिक न्याय के महापुरुष जगदेव बाबू को श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ। आज उनकी जयंती है। जगदेव बाबू न केवल समाजवादी वरन वो क्रांतिकारी नेता के रूप में जाने जाते रहे हैं। उन्होंने जब ग्रेजुएशन किया उसके बाद वे एक सोशलिस्ट लीडर श्री चंद्रदेव प्रसाद वर्मा साहब के संपर्क में आए और उन्होंने कहा उन्हें कि समाजवादी नेताओं के संबंध में जानने का प्रयास करिए। जगदेव बाबू को वहीं से समाजवाद की के प्रति काफ़ी प्यार उमड़ा और वे उसमें रमने लगे। उन्होंने सोशलिस्ट पार्टी की एक पत्रिका जनता का भी संपादन किया और 1955 में जब जयप्रकाश बाबू और लोहिया जी का मतभेद हुआ तो लोहिया जी जो सोशलिस्ट पार्टी उन्होंने बनाई उसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में था, तो कुछ दिनों तक जगदेव बाबू हैदराबाद में भी रहे। वहाँ भी उन्होंने कई समाजवादी पत्रिकाओं से जुड़ने का काम किया। उनके जीवन का लक्ष्य था शोषितों वंचितों को कैसे न्याय मिले। वो जो अपने देश में जो जातिवाद की स्थिति रही उससे उनको बहुत घृणा थी। उनका जन्म गया जिले के कुर्था प्रखंड में हुआ था। बचपन से ही उन्होंने समाज में बहुत सी कुरीतियों को देखा था। जब उनके मतलब विद्यार्थी जीवन से ही वे काफ़ी कहिए कि क्रांतिकारी रूप वो धरने लगे थे। पिताजी जब इनके बीमार पड़े, उनकी माँ चूँकि काफ़ी धार्मिक महिला थी, उन्होंने काफ़ी सेवा की, काफ़ी पूजा पाठ किया, लेकिन पिताजी नहीं बचे। उसी समय इनके मन में एक अजीब चीज़ आई और जब पिताजी आ, आ, का वो संस्कार करने जा रहे थे उसी समय उन्होंने जो जितनी भी मूर्तियां उनके घर में थी उन्होंने उन मूर्तियों को भी विदा कर दिया अपने घर से। इसी से आप समझ सकते हैं, हम समझ सकते हैं कि उनमें कितना परिवर्तन होने लगा था। 1966 में लोहिया जी की धूम थी पूरे देश में। गैर कांग्रेसी पार्टियों के वे ध्रुव बन गए थे। जगदेव बाबू कर्पूरी ठाकुर जी के साथ संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी में रहे जब प्रजा सोशलिस्ट और ये सोशलिस्ट पार्टी का मर्जर हुआ। बिहार में भी संवित सरकार बनी संयुक्त विधायक दल की, उसमें जगदेव बाबू और कर्पूरी जी की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका थी। वो सरकार जब भी बहुत दिनों तक नहीं चली, फिर भी उसके बाद कुछ दिनों के बाद उन्होंने एक शोषित दल बनाया। शोषित दल बनाने के बाद भी वो अपना राजनीति में काफ़ी एक्टिव रहे। उसके बाद वो संपर्क में आए उत्तर प्रदेश के सामाजिक न्याय के एक बहुत important leader, socialist leader Shri Ram Swaroop Verma साहब के। उनका एक अर्जक संघ हुआ करता था। जगदेव बाबू और राम स्वरूप वर्मा जी दोनों ने मिलकर शोषित समाज दल का गठन किया। वर्मा साहब अध्यक्ष हुए और जगदेव बाबू महामंत्री हुए और इन्होंने काफ़ी मेहनत की। इसी बीच एक वक्त बिहार में वो तीन बार मंत्री भी रहे विभिन्न सरकारों में, लेकिन हमेशा वो संघर्ष करते रहे गरीबों के लिए, वंचितों के लिए, शोषितों के लिए। उनकी जो कुछ जो घूमकर वो भाषण दे रहे थे, उसमें एक बहुत बड़ी चीज उन्होंने कहा था कि पहली पीढ़ी के लोग मारे जाएंगे, दूसरी पीढ़ी के लोग जेल जाएंगे तथा तीसरी पीढ़ी के लोग राज करेंगे। जीत अंततोगत्वा हमारी होगी। उनके कुछ नारे बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। दस का शासन नब्बे पर नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। सौ में नब्बे शोषित है, नब्बे भाग हमारा है। धन, धरती और राजपाट में नब्बे भाग हमारा है। इन नारों से हम ये समझ सकते हैं कि उनमें मन, उनके मन में कितनी पीड़ा थी। वो, वो मान कर चल रहे थे कि वास्तव में, में जो 10 प्रतिशत आबादी है वो शोषक है और 90 प्रतिशत जो शोषित हैं उनका शोषण हो रहा है बड़े पैमाने पर। इसीलिए वो भीतर से एकदम उग्र स्वभाव के हो गए थे। उन्होंने एक जगह अपने वक्तव्य में कहा था कि मुझे सवर्णों की राजनीतिक हलवाही नहीं करनी है। उन्होंने एक जगह अपने वक्तव्य में कहा भाषण देते हुए कि ऊंची जाति वालों ने हमारे बाप दादों से हलवाही कराई है, मैं उनकी राजनीतिक हलवाही करने के लिए पैदा नहीं हुआ हूं।
वे सिर्फ़ सत्ता परिवर्तन नहीं चाहते थे, वरन वे जाति प्रथा का पूरी तरह नाश चाहते थे तथा हिंदू धर्म के पाखंड का विरोध वे करते थे। और यही समानता थी जो रामस्वरूप वर्मा जी में थी। इसलिए इन दोनों का एक अच्छा समन्वय था। इसी बीच न केवल बिहार वरन पूरे देश में कहिए ये संपूर्ण क्रांति आंदोलन प्रारंभ हुआ जयप्रकाश बाबू के नेतृत्व में और ये भी उसमें शामिल हुए। पाँच सितंबर 1974 को अपनी पार्टी के झंडे के साथ और बहुत से समर्थकों के साथ वे कुर्ता को ये कुर्था प्रखंड में प्रदर्शन कर रहे थे। उनके साथ बहुत बड़ी संख्या थी। वहीं पे मैं समझता हूँ कि शायद वो पूरी स्थिति को भांप नहीं पाए जगदेव बाबू और वहाँ पर ऐसी परिस्थिति आ गई कि गोली चली और जगदेव बाबू को गोली लग गई और वहीं पे थाने पर ही, जो मैंने देखा है कि थाने पर ही उनकी मृत्यु हो गई। मैं यहाँ पे यह कहना चाहूँगा कि वो मृत्यु क्या, वो शहादत थी। वो शहादत थी जगदेव बाबू की गरीबों के पक्ष में, और इसीलिए सामाजिक न्याय से जुड़े हुए सभी व्यक्तियों के लिए, सभी लोगों के लिए वे एक आदर्श आदर्श हैं और उन्हें हमेशा अपनाना चाहिए। एक बार जगदेव बाबू का इंटरव्यू अमेरिकी और रूसी पत्रकारों ने लिया था और जो इंटरव्यू था वो उन देशों में छपा भी था, जिसमें लिखा हुआ था कि भारत के सवर्ण भारत को जैसा दिखाते हैं वस्तुतः वैसा है नहीं। तो निश्चित तौर पर उन्होंने बहुत बोल्डली इंटरव्यू दिया होगा, इसीलिए ऐसी बात आई होगी। उन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर में बोकारो में एक भाषण देते हुए कहा था कि राष्ट्रीयता और देशभक्ति का पहला तकाजा है कि कल का भारत 90 प्रतिशत शोषितों का भारत बन जाए। और 2 अप्रैल 1970 को विधानसभा में उन्होंने कहा था कि सामाजिक न्याय, स्वतंत्रता और निष्पक्ष प्रशासन के लिए सरकारी, अर्ध सरकारी और गैर सरकारी नौकरियों में कम से कम नब्बे सैकड़ा जगह शोषितों के लिए सुरक्षित किए जाएँ। निश्चित तौर पर जगदेव बाबू का जो संघर्ष था वो पूरे जीवन भर चला और उन्होंने शहादत भी समाज के गरीबों शोषितों, वंचितों के लिए दी। उन्हें पुनः नमन और श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए आपसे अनुरोध करता हूँ कि निश्चित तौर पर जगदेव बाबू के आदर्शों को अपनाना चाहिए। आज कुछ लोग निश्चित तौर पर जगदेव बाबू के नाम पर राजनीति कर रहे हैं, लेकिन उन्हें भी अपने गिरेबां में झांकना चाहिए कि क्या जगदेव बाबू यही चाहते थे। निश्चित तौर पर सामंतवाद का खात्मा जगदेव बाबू जैसे महापुरुषों के कदम में कदम मिलाकर चलने ही से होगा। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय।